नमस्कार, आप सभी का मेरे इस चैनल रोचक कथाएँ में पुनः स्वागत है। आज मैं आपको तेनाली रमन की एक और रोचक कहानी भूल सुधारो बताने जा रहा हूँ। तो देर नहीं करते, शुरू करते हैं आज की कहानी। सारे मंत्री, अष्टदिग्गज और राजगुरु आपस में इस बारे में बहस कर रहे थे कि लोग दूसरों की कमियां तो निकालते रहते हैं, पर अपने भीतर सुधार नहीं लाना चाहते। राजगुरु को लग रहा था कि यह बात सही नहीं है। तेनाली रमन शांत बैठे रहे, उन्होंने एक भी शब्द नहीं कहा। कुछ ही देर में एक कलाकार अपना एक चित्र लेकर दरबार में आया और उसे महाराज व अन्य दरबारियों को दिखाया। वह एक स्त्री का बहुत सुंदर चित्र था। महाराज कलाओं के संरक्षक थे। उन्होंने चित्र को सराहा, पर दरबारी चित्र में मीन मेख निकालने लगे। उन्हें इतने सुंदर चित्र में भी कमियां ही कमियां दिख रही थी। तेनाली को लगा कि अब राजगुरु को एहसास दिलाने का सही मौका था कि उनकी सोच अनुचित थी। लोग दूसरों की कमियां तो बहुत जल्दी निकाल लेते हैं, पर उन्हें यह पता नहीं होता कि अपनी या दूसरों की भूलों में सुधार कैसे किया जाए। तेनाली महाराज से बोले, हमें इस चित्र को चौराहे पर रखवा देना चाहिए। लोगों से कहा जाए कि उन्हें चित्र में जो कमी दिखाई दे वे इस पर गोला डाल दे। लोग इस चित्र को सही तरह से परख सकते हैं। महाराज को उपाय पसंद आ गया। उन्होंने चित्र को चौराहे पर रखवा दिया। लोगों से कहा गया कि वे उस चित्र की कमियां दिखाने के लिए उस पर गोले का निशान लगा दे। देखते ही देखते लोगों ने चित्र को गोले के निशान से खराब कर दिया। उन्हें चित्र के आंख, नाक, कान, बाल, गाल, पोशाक व आभूषण आदि में जहां-जहां कमियां दिखाई दी और उन्होंने उन पर निशान लगा दिया। चित्र को शाम को महल में वापस लाया गया तो लोगों ने देखा कि चित्र पर तरह-तरह के निशान लगा दिए गए थे, पर उसमें सुधार का कोई उपाय नहीं दिया गया था। ऐसा लग रहा था मानो राज्य में सभी चित्रकला के पारखी जमा हो गए हों, जिन्हें चित्रकला की सारी बारीकियां पता है। तेनाली बोले, अब इस चित्र को कल नए निर्देश के साथ दोबारा चौराहे पर रखा जाए। हमें यह देखना है कि राज्य के लोग चित्र के प्रति क्या रवैया दिखाते हैं। महाराज बोले, तेनाली, इससे हमें क्या पता चलेगा? महाराज, आप मेरे कहने से एक बार ऐसा करें तो सही, सारी बात आपके सामने साफ हो जाएगी। तेनाली बोले। अगले ही दिन लोगों ने उस चित्र को चौराहे पर दोबारा देखा और निर्देश लिखा, जिन्होंने भी चित्र में गलतियां निकाली है कृपया बताएं कि उन्हें कैसे सुधारा जा सकता है।
पिछले दिन तो वहाँ भीड़ लगी हुई थी, पर आज सारा दिन एक भी व्यक्ति चित्र के पास नहीं फटका और न ही किसी ने सुधार का कोई उपाय दिया। चित्र को शाम को महल में वापस लाया गया। चित्र में पिछले दिन लगाए गए सारे निशान जो के त्यों मौजूद थे, पर किसी ने भी उन भूलों को सुधारने के लिए अपनी ओर से कोई उपाय नहीं दिया था। हैरानी की बात तो यह थी कि इतने बड़े राज्य में चित्र की भूल को सुधारने का उपाय किसी के पास नहीं था। तेनाली राजगुरु को देखकर मुस्कुराए और राजगुरु जान गए कि तेनाली ने एक भी शब्द की आलोचना किए बिना ही उन्हें उनकी भूल का एहसास करवा दिया। तो दोस्तों, यह थी आज की कहानी। आशा करता हूँ आपको कहानी पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।